हेलो दोस्तों, जब भी हम बॉम्बे जाते हैं तो बॉम्बे का स्ट्रीट फ़ूड है, अभी तो पूरे देश में मिलता है, वो है पाव भाजी। जब भी हम बॉम्बे की गलियों से गुजरते हैं, एक बहुत अच्छी सी खुशबू हमारी नाक में आती है, जो होती है पाव भाजी की। हम हमेशा सोचते हैं कि ऐसी पाव भाजी हमारे घर में क्यों नहीं बनती है। आज मैं आपको पाव भाजी का एकदम सही मसाला बताने जा रही हूँ। आप बिल्कुल इसी तरह बनाइए, आपकी पाव भाजी एकदम बॉम्बे वाले स्टाइल में बन जाएगी। सिर्फ इंटीरियर्स देखकर आप स्टॉप मत होइए दोस्तों, वीडियो को पूरा देखिए, क्योंकि इसमें कुछ छोटी छोटी बातें हैं जो आपके मसाले को एकदम परफेक्ट बना देंगी। आपको मेरे मसाले दिखाई दे रहे हैं दोस्तों, मैंने अलग अलग कटोरियों में सेम साइज़ में इसलिए रखे हैं जिससे आपको साइज़ का अंदाज़ा हो जाए। आप जो मैंने चम्मच यूज़ किया दोस्तों, वो डेली खाने वाली चम्मच है, आप इससे साइज़ देख सकते हैं। अब मैं आपको अपने एक एक करके मसाले बताती हूँ। दोस्तों ये डेढ़ चम्मच काली मिर्च है, आप दो चम्मच ले लीजिए, काली मिर्ची थोड़ी ऊपर नीचे रहे तो भी चलता है। ये आधा चम्मच काला नमक है और आधा चम्मच दोस्तों हम सफ़ेद नमक लेंगे। नमक डालने से क्या होता है, मसाला बहुत दिन तक ताज़ा बना रहता है और मसाले में एक बहुत अच्छी खुशबू आती है। नमक जो होता है वो हमारी नमी को एब्जॉर्ब कर लेता है। पाँच चम्मच दोस्तों धनिया है, आपको जो मैंने चम्मच दिखाई थी ये उसी साइज़ से मैंने लिया है। दो चम्मच जीरा है। दोस्तों क्वांटिटी का ध्यान रखने से क्या होगा, हमारा मसाला एकदम परफेक्ट बनेगा। पच्चीस जो है दोस्तों वो लवंग है, इसका मैंने फूल नहीं हटाया है, इसी के साथ ले लीजिए। दो चम्मच अमचूर पाउडर है, तीन दोस्तों मीडियम साइज़ के तेज पत्ते हैं जो आपको दिखाई जैसे दे रहे हैं। आधा चम्मच दोस्तों हल्दी है। हल्दी, नमक ये सभी भी दोस्तों डालना बहुत ज़रूरी होता है, इससे मसाले में एक परफेक्ट टेक्सचर आ जाता है। आपको दोस्तों जो धनिया दिखाई दे रहा है इसकी क्वांटिटी का विशेष ध्यान रखिए, ये मैंने पाँच चम्मच लिया है। सौंफ जो है दोस्तों वो दो चम्मच है, नॉर्मल मीडियम साइज़ वाली सौंफ है, अगर मोटी है तो भी कोई बात नहीं है। दोस्तों ये पंद्रह से अठारह लाल मिर्ची है, अगर आप तीखा पसंद करते हैं तो थोड़ी ज़्यादा डालिए, वरना आप इसे कम भी कर सकते हैं। सबसे पहले मैंने पैन में मीडियम फ्लेम पर अपना धनिया डाला है। धनिए को लगभग तीन मिनट तक मैंने भूना है। दोस्तों मसाले सिर्फ इतने गर्म होने चाहिए जिन्हें हम हाथ से भून सकें। भुनने के बाद में जब इसकी खुशबू आई तो मैंने इसको एक अलग प्लेट में निकाल लिया है। दोस्तों मैं अपने हर मसाले को अलग अलग भूनना पसंद करती हूँ, जिससे मसाले अच्छे से भुन जाते हैं और उसके अंदर की नमी चली जाती है। फिर मैंने जीरा डाल दिया है, लगभग एक मिनट तक जीरा है, जैसे ही जीरे की खुशबू आई दोस्तों निकाल दिया। आप एकदम मीडियम से सिम फ्लेम पर दोस्तों इन्हें कीजिए। हमें इन्हें कलर चेंज नहीं करना है, बस इनके अंदर की नमी निकालनी है। फिर दोस्तों मैंने काली मिर्ची डाली है। काली मिर्ची और लौंग दोनों को हम एक साथ भून सकते हैं, क्योंकि दोनों की तासीर लगभग एक सी होती है। आपको काली मिर्ची की खुशबू नहीं आएगी, लेकिन जब भुनेगा तो आपको लवंग की खुशबू आ जाएगी। मैंने लवंग को भी अलग से निकाल लिया है। दोस्तों इनको थोड़ा फैलाकर डाला है जिससे इसकी खुशबू ना जाए और ये ठंडे हो जाएं। फिर मैंने अपनी सौंफ ले ली है। सौंफ का कलर भी दोस्तों चेंज नहीं होना चाहिए। लगभग एक मिनट तक आप इसको भी भून लीजिए। जिस तरह मैं आपको बता रही हूँ दोस्तों, आप इसी तरह भूनिए और क्वांटिटी का ध्यान रखिए। फिर मैंने अपनी लाल मिर्च डाली है। दोस्तों लाल मिर्च सीखने में थोड़ा समय ज़्यादा लेती है। लाल मिर्ची के बाद में मैंने जो खड़े मसाले थे, दालचीनी, दो बड़े दौंडे, इलायची, इनको मैंने वापस इसमें डाल दिया है और इन्हें भूनने की ज़रूरत नहीं है। वापस मैंने अपने सारे मसाले अपने पैन में डाल दिए। पैन में डालने के बाद दोस्तों इनको अच्छे से मैंने गैस बंद करने के बाद में हाथों से चला लिया है। अमचूर दोनों टाइप के नमक और हल्दी। दोस्तों इनको भूनने की ज़रूरत नहीं पड़ती, ये हमारे अलग रखें। अब मैंने इनको भी अपने पैन में डाला है और मेरी गैस बंद है। अब मैं अपनी करछी की सहायता से सभी मसालों को अच्छे से मिक्स कर लूँगी और लगभग 20 मिनट के लिए गैस बंद में पैन में इसे इसीलिए छोड़ दूँगी। इससे क्या होगा कि हमारे पैन जो की जो गर्माहट है दोस्तों, उससे ये अच्छे से रोस्ट हो जाएँगे। एकदम ठंडे होने के बाद में आप इस बात का विशेष ध्यान रखिए, एकदम ठंडा होने के बाद में दोस्तों मैंने इनको ग्राइंडर के अपने जार में डाल लिया है और इन्हें पीसा है। एक साथ नहीं पीसना है दोस्तों, पहले लगभग मैंने इनको दरदरा सा पीसा और पाँच मिनट रुक गई, तब तक हमारे मसाले ठंडे हो गए। उसके बाद मैंने फिर इसको दोबारा बारीक पीस लिया। एक साथ पीसने से क्या होता है दोस्तों, हमारे मसालों का टेम्परेचर बहुत तेज़ हो जाता है और मसालों की खुशबू चली जाती है। इसीलिए आप दो बार में रुक कर इसको पीसिए, इससे मसालों की खुशबू और स्वाद बरकरार रहेगा। दोस्तों हमारा पाव भाजी मसाला बनके तैयार है, बहुत टेस्टी है। पाव भाजी मसाले का आप इसे तवा पुलाव में यूज़ कीजिए, पाव भाजी मसाले में यूज़ कीजिए, पाव भाजी बनाइए। मेरे चैनल को लाइक और।